लो जनाब, वेक्टर को स्केलर क्वांटिटीज़ के साथ मल्टीप्लाई करना तो आपने देख लिया। अब जो अगली चीज़ हम देखने वाले हैं, these are called vector addition, यानी कि दो vectors को ऐड कैसे किया जाता है। और बिलीव मी, अगर आपको पिछले लेक्चर्स मेरे याद हैं तो मैंने बड़े आसान अल्फाज के अंदर आपको समझाया था कि लफ्ज़ों को कैसे जमा किया जाता है या नंबर्स को कैसे जमा किया जाता है। But let's dive into it and look into it. So addition किस तरह किया जाता है, एडिशन ऑफ vectors, यानी कि vectors को ऐड कैसे करना है, ठीक है। अब एक चीज़ याद रखें कि जब भी आपके पास कोई प्लेन ऐसे ड्रॉ किया जाता है तो vectors को ऐड करने का मतलब क्या होता है, मैं वो आपको बताता हूँ। ये हमारे पास एक वेक्टर है ब्लू वाला, ठीक है, और एक मेरे पास है ये वाला जो है ग्रीन वाला, ठीक है। अब इन दोनों को जब ऐड करना है ना हमने, हमें दो चीज़ों का ख्याल रखना है। क्या कि जो ये ब्लू वाला है ना, ये ऐसे ही आए ओरिजिन के ऊपर। मिसाल के तौर पे मैं आपको सेम डायग्राम में एडिशन का रूल समझाने लगा हूं। ये ब्लू वाला इसी तरीके से आए, लेकिन जो ग्रीन वाला है ना उसकी टिप यानी कि उसका ओरिजिन यहां पे आए और इससे आगे वो इस तरीके से आ जाए, ठीक है। जब ये दोनों इस तरीके से मिलें तो आपके पास जो फाइनल आंसर होगा that would be this vector, ठीक है। रेड वाला आपका रिजल्टेंट वेक्टर है, ब्लू और ग्रीन को आप ऐड करके लिख रहे हैं। अब इनको हम मैथमेटिकली देखते हैं। आपने क्या करना है, बेसिकली जब भी vectors को ऐड करना है आपने पहले की टिप जहां पे लग रही है वहां से दूसरा स्टार्ट करना है और दूसरा जहां पे ख़त्म हो रहा है वहां पे फाइनल टिप आएगी और ओरिजिन से आपने उसको मिला देना है। अब दो vectors को ऐड करने का आपको पता चल गया। मेरे पास है एक वेक्टर ए जिसकी मेरे पास वैल्यू है वन वन, ठीक है, और दूसरा वेक्टर है मेरे पास बी जिसकी वैल्यू मेरे पास है टू और वन। इन दोनों को हमने करना है जमा। तो जमा करने के लिए हम क्या करते हैं, A vector plus B vector. जब इनको हम जमा करते हैं तो हमने दोनों के vectors लिखने होते हैं, यानी कि वन वन है और जमा टू वन। बड़ा सिंपल सा आपको समझाने लगा हूं। आपने करना क्या है, सिंपली जो बराबर बराबर आ रहे हैं ना एक दूसरे के, वन और टू, ये दोनों अपने पास पास हैं यानी कि एक लाइन के अंदर हैं, इनको जमा कर लेना है वन प्लस टू। और फिर आपने जो अगला काम करना है नीचे वाला, नीचे वाली डायरेक्शन वाला, वो है वन प्लस वन। तो इस तरीके से आपने इनको ऐड कर लेना है। आपके पास आंसर क्या आता है, थ्री और टू। अगर आप गौर करें, आप अब इनको ड्रॉ करेंगे ना, आपके पास वही रिजल्टेंट वेक्टर आएगा जो बेसिकली हमने जियोमेट्री में देखा है, ठीक है। अगर हम दोबारा से, मैं यहाँ पे आपको बना के दिखाता हूँ जियोमेट्री और हम देखते हैं कि किस तरीके से ये मैटर करता है। यहाँ पे जी हमने ये बना लिया टू डी प्लेन, और टू डी प्लेन के ऊपर ये हमारे पास जीरो है, one two three four five, one two three four five, one two three four five, one two three four and five, ठीक है। अब आपको पता है कि हमारे पास ए वेक्टर क्या है, वन टू वन, यानी कि वन और वन। ए वेक्टर मतलब यहां पे वन आना है और फिर यहां पे भी वन आना है, तो ये वेक्टर बनता है हमारा कुछ इस तरीके से। ये हो गया वेक्टर ए, ठीक है, और इसके कोऑर्डिनेट है वन वन, ये मैंने इसके कोऑर्डिनेट लिख दिए, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स। अब दूसरा वेक्टर जो है हमारे पास that is आपका टू वन, तो टू है एक्स पे, यहां पे टू आ गया, वन ये है, मतलब आपका दूसरा बनेगा वेक्टर यहां पे कहीं, तो ये आपका होगा दूसरा वेक्टर। अब अगर आप गौर करें तो हमारे पास जो इनका रिजल्टेंट वेक्टर है that is three to. अगर मैं उसको ड्रॉ करूं तो you will see one two three, ये थ्री आ गया और ये टू आ गया। मिसाल के तौर पे ये यहां पे कहीं बनता है, तो ये हमारा रिजल्टेंट वेक्टर है। अगर आप गौर करें तो अगर रेड को उठा के आप यहां पे रखेंगे ना, it would show the same result, यहां से ऐसे, ठीक है। सो ये वही थ्योरी है लेकिन हमने मैथमेटिकली देख लिया। अब आपको समझ लगी होगी vector addition कैसे होती है, ठीक है। अब इसकी एक और एग्जांपल यहीं पे मैं आपको दिखाता हूं और फिर हम आगे मूव करते हैं। हमारे पास दो vectors हैं, दो वेक्टर कौन कौन से हैं जी हमारे पास, माइनस टू माइनस थ्री, और अगला वेक्टर है हमारे पास जो दूसरा है वो है टू और माइनस वन। ये दो vectors हैं हमारे पास, ठीक है। अब आप अगर इनको ड्रॉ करें तो ये माइनस टू और minus two, minus two plus two, minus three plus minus one, ठीक है। तो ये आपको बेसिक मैथमेटिक्स हैं जो आनी चाहिए। माइनस टू प्लस टू हमारे पास क्या आएगा, जीरो, ऐसे ही है जी। और हमारे पास माइनस थ्री माइनस वन ये आ जाएगा माइनस का फोर। अब हम ड्रॉ करते हैं इन दो vectors को। ये वेक्टर हमारे पास एक्स वेक्टर है, ये हमारे पास वाई वेक्टर अगर हो, ठीक है। माइनस टू माइनस थ्री हमारे पास एक वैल्यू है, मैं इनको रेड से ड्रॉ करूंगा, माइनस टू माइनस थ्री, ये माइनस टू है और ये माइनस थ्री है, ये हमारे पास आ गया जी पहला वेक्टर, ठीक है। दूसरा हमारे पास है टू माइनस वन, टू इस साइड पे और माइनस वन इस साइड पे, यानी कि यहां पे ये हमारे पास दूसरा वेक्टर हो गया। अब अगर आप गौर करें, जब आपने इस बड़े वेक्टर को उठा के यहां पे ड्रॉ करेंगे ना, तो आपके पास एक रिजल्टेंट वेक्टर बनेगा which is minus four, zero minus four. कैसे? अगर आप गौर करें, मैं इसी वेक्टर की इक्वल शेप बनाता हूं यहां पे, तो आपको समझ आएगी कि आपके पास यहां पे कुछ इस तरीके से गौर करें, ठीक है। तो मैंने इसकी टिप के ऊपर इसकी टेल रखी, यानी कि ये वेक्टर यहां से उठा के इसके ऊपर रखा, तो ये जीरो माइनस फोर हमारे पास रिजल्टेंट वेक्टर आ गया, ठीक है। सो अगर आप लाइनों को बराबर रखेंगे एक दूसरे के तो आप बेसिकली vector addition इजीली कर सकते हैं। और vector addition बहुत ज़रूरी है। जब भी आप वेक्टर को ऐड करते हैं, इसका मतलब ये है कि अगर वो माइनस में है तो उसकी डायरेक्शन भी चेंज हो रही है। ये इसी तरीके से है जैसे आप बचपन में लोगों को, बच्चों को पढ़ाते थे ना, इस तरीके से अगर लाइन लगाई जाए, ये है जी हमारे पास ज़ीरो पॉइंट, ठीक है, और हम बच्चों को पढ़ाते हैं ना बचपन में one two three four five, one two three four five, तो हम कहते हैं कि ये ज़ीरो है, ज़ीरो से राइट साइड है ये one two three four five, ये भी one two three four five है, लेकिन इनके साथ माइनस आता है, ठीक है। अब अगर आप गौर करें, जब हमारे पास दो पहले से मौजूद हैं चीज़ें, मेरे पास दो अंडे हैं, ठीक है, मिसाल के तौर पे, हाँ जी, मेरे से कोई पूछता है आपके पास कितने अंडे हैं, मैंने कहा दो। फिर वो कहता है कि अगर आपको दो अंडे और दे दिए जाएं तो आपके पास कितने होंगे, फिर मैं कहूँगा एक दो तो मेरे पास हैं, अगर कोई और दो दे देगा, एक और दो, तो ये मेरे पास चार अंडे हो जाएंगे, ठीक है। तो यही एग्जाम्पल तो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कि जहाँ पे आपका पहला वेक्टर है वो जहाँ पे ख़त्म हो रहा है उसी के ऊपर से आपने दूसरी टिप स्टार्ट करनी है, because that vector has its own direction. तो जिस डायरेक्शन में वो पहले से होगा उसी डायरेक्शन में आपकी टिप जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से आप तीन से चार vectors को भी ऐड कर सकते हैं, मल्टीपल vectors को भी ऐड कर सकते हैं, and you can add a lot of other vectors as well. अब अगर यही चीज़ माइनस में होगी तो आप माइनस के अंदर कर लेंगे, ठीक है, समझ आई बात की। अब एक बात आपको और मैं यहीं पे समझाते चलता हूँ, अगर आप गौर करें जीरो से वन तक का फासला कितना है, वन। जीरो से टू तक का फासला कितना है, टू। जीरो से माइनस वन का फासला कितना है, वन। जीरो से माइनस टू का फासला कितना है, टू। अब अगर आप गौर करें तो ये फासला जो है ये यूनिट्स में हमें समझ आ रहा है कि एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट, पांच यूनिट। यहां पे भी ऐसे जो नेगेटिव साइन है, this is showing you the direction. Zero से लेफ्ट साइड पे जाएंगे तो डायरेक्शन, राइट साइड पे जाएंगे तो आपके पास positive direction, negative direction and positive direction. अगर आप नेगेटिव डायरेक्शन और पॉजिटिव डायरेक्शन को डायरेक्शन समझें तो ये जो क्वांटिटीज हैं, जितना फासला इसके दरमियान एब्सोल्यूट डिफरेंस है, इसको हम एब्सोल्यूट वैल्यूज बोलते हैं। फॉर एग्जांपल माइनस वन का एब्सोल्यूट क्या होगा, वन। माइनस सिक्स का एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होगी, सिक्स। तो इसका मतलब है कि ये जो हम साइडों पे लाइनें लगा रहे हैं, we can say कि ये आपके पास एब्सोल्यूट वैल्यूज को शो करता है। एक और नोटेशन आपको यहीं पे बता देता हूं कि अगर आपके पास डबल लाइनें लगें फॉर अ वेक्टर, तो इसका मतलब है कि this is showing the length of vector.
ठीक है, डबल लाइन है दोनों साइडों पे। मेरे पास वेक्टर ए है, इसकी दोनों साइडों पे अगर मैं डबल लाइनें लगाता हूँ तो ये लेंथ ऑफ वेक्टर को शो करता हूँ, यानी कि वेक्टर की लेंथ कितनी है एक स्पैन के अंदर। उसको भी अभी हम डिस्कस करते हैं स्पैन क्या होता है। ये सिर्फ बाय the way concept जो आपके सामने आ रहे थे वो मैंने आपको बताने थे। अगर आप अब गौर करें यहाँ पे vectors की आपको समझ आ गई होगी। अब वेक्टर से भी थोड़ा सा आगे चलते हैं, और वेक्टर से आगे काफ़ी जहान है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मैं आपको उन चीज़ों की तरफ लेके लेके जाने वाला हूँ। इंटरसेप्ट्स की हम बात करने वाले हैं कि इंटरसेप्ट्स क्या होते हैं।